नाम आकाश साहू, आप देख रहे हैं Akash lecture online. दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि परमाणु क्या होता है। आज हम चैप्टर दो की बात करते हैं, क्लास ग्यारहवीं। तो दोस्तों सबसे पहले हम परमाणु को देख लेते हैं। परिभाषा पे जाने से पहले हम आपको बता दें कि परमाणु पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम एवं अविभाज्य कण होता है। कैसे? देखो, जैसे कोई सा भी पदार्थ है, आप चेयर है, पेन है, पेंसिल है, स्केल है, कोई से भी एक क्या है, पदार्थ है। आपने ऐसा कुछ पढ़ा हुआ है। जो पदार्थ होता है, जैसे मैं इस पेन को छोटे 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 टुकड़ों में काट दूं, अगर मैं इस पेन को पहले दो फिर आठ, फिर सोलह, ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट दूं, इतने छोटे टुकड़ों में इस पेन को मैं काट दूं कि अब पॉसिबल ना हो कि हम उस टुकड़े को और छोटा कर सकें या हम उसको काट सकें, तो वो कण परमाणु था। वो कण क्या था? परमाणु। देखो एक बार और समझ लो कि परमाणु क्या होता है, पदार्थ का सूक्ष्मतम कण। जैसे पेन है, तो पेन को मैंने इतने छोटे टुकड़ों में काटा है कि अब उस जो एक पर्टिकुलर टुकड़ा है ना, उसको हम और छोटे भागों में विभाजित नहीं कर सकते। वो क्या होता है? परमाणु। ओके, सबसे पहले हम परिभाषा देख लेते हैं कि जो परमाणु है, देखो परमाणु है, परमाणु की परिभाषा होती है पदार्थ का सूक्ष्मतम एवं अविभाज्य कण। पदार्थ का सूक्ष्मतम एवं अविभाज्य कण परमाणु कहलाता है। यह स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता। देखो परमाणु, परमाणु को हम इंग्लिश में बोलते हैं atom. क्या बोलते हैं? atom. हम यहाँ लिख दे रहे हैं atom. देखो atom दो वर्ड से मिलके बना है। atom दो वर्ड से मिलके बना है। पहली बात, एक ग्रीक वर्ड है। कौन सा वर्ड है? ग्रीक। देखो किन शब्द से मिलके बना है, एक ए और दूसरा टर्म। यहाँ पे देखो जो ए और टर्म है, यहाँ पे ए का मतलब होता है अन और टर्म का मतलब होता है कट। ए का मतलब क्या होता है? अन, और टर्म का मतलब क्या होता है? कट। देखो ये atom इंग्लिश वर्ड नहीं है, ये ग्रीक से लिया गया है। ये कहाँ से लिया गया है? ग्रीक से। तो अगर आप इसको कंबाइन करोगे तो क्या आ जाएगा? अनकट, मतलब जिसे और विभाजित ना किया जा सके। अनकट का मीनिंग क्या है? जिसे और विभाजित ना किया जा सके। ओके, या कह सकते हैं कि आप उसे और भी छोटे टुकड़ों में काट नहीं सकते। यहाँ पे जो लिखा है कि यह रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है। जो आपका परमाणु है वो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है। इसके बाद परमाणु की जो खोज थी वो डाल्टन द्वारा की गई। आप देख सकते हैं परमाणु की खोज डाल्टन द्वारा की गई।
हम आपको बता दें कि हम आपको इसके नोट्स प्रोवाइड करा देंगे, लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो आप वहां से ऐसे ही रंगीन नोट्स या कलरफुल नोट्स आप पी डी एफ के रूप में ले सकते हैं। ओके, तो हम इसकी जो नोट्स है मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां जाकर नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं सबसे पहले स्क्रीन पर मैं अपने नोट्स दिखाता हूं, आप पहले उसको देख लें, फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो देखिए मैंने कितने कलरफुल नोट्स बनाए हैं, आप देख सकते हैं कि बढ़िया कलर पेन का यूज किया है। और अगर आप इसको प्रिंट कराएंगे ना तो बहुत बढ़िया आपके नोट्स बनने वाले हैं, या आप इसको मोबाइल से ही पढ़ सकते हैं, पढ़ने में बहुत आसानी होगी। मैंने जो आपका परमाणु चैप्टर है उसके मैंने देखो कितने प्यारे नोट्स बनाए हैं, सबको पॉइंट में लिखा है कि, कि आपको आसानी से याद हो जाए। ठीक है, तो चलो नोट्स आपने देख लिए हैं, तो हम आप पढ़ते हैं परमाणु। तो इसमें देखिए कि जो परमाणु की खोज है वो डाल्टन के द्वारा की गई। एक डाल्टन वैज्ञानिक थे, इस डाल्टन क्या है, वैज्ञानिक का नाम है। परमाणु की खोज डाल्टन द्वारा की गई। इसके बाद है कि रदरफोर्ड ने नाभिक की खोज की। देखो सबसे पहले बता दें यहाँ पे तो एक ही परमाणु होता है। अभी आप डिटेल में पढ़ोगे परमाणु, लेकिन पहले आप सिंपल भाषा में समझ लो कि एक परमाणु होता है वो गोलाकार होता है, उसके अंदर एक सेंटर में नाभिक होता है, सेंटर में नाभिक। जैसे एक सर्किल होता है ना, उसमें एक पॉइंट होता है जिसे हम क्या कहते हैं, केंद्र कहते हैं। इसी प्रकार इस एक परमाणु में भी एक नाभिक होता है। ओके, नाभिक कहाँ होगा, बिल्कुल सेंटर में। ओके, तो इसके बाद इसमें जो नाभिक के चारों ओर है इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। कैसे लगाते हैं मैं आपको बता रहा हूँ। देखो रदरफोर्ड ने किसकी खोज की, नाभिक की। ठीक है, रदरफोर्ड ने किसकी खोज की, नाभिक की। ओके, उसके बाद परमाणु तीन कणों से मिलकर बना है। जो पहले बताया गया था कि परमाणु को विभाजित नहीं किया जा सकता, लेकिन डाल्टन ने बताया था कि परमाणु विभाजित नहीं किया जा सकता, लेकिन जब नई टेक्निक आई और उसके बाद जो आज के समय में हम परमाणु विभाजित कर सकते हैं और उसको हम तीन मुख्य भागों में बांट सकते हैं। कौन कौन से, पहला इलेक्ट्रॉन, दूसरा प्रोटॉन, तीसरा न्यूट्रॉन। एक कण है। देखो जो इलेक्ट्रॉन था, इलेक्ट्रॉन की खोज थॉमसन द्वारा की गई अठारह सौ संतानवे में। और ये इलेक्ट्रॉन कहाँ होता है, नाभिक के चारों ओर। आप देख सकते हैं एक सर्किल है, उसमें एक गति करता है। इसके बाद प्रोटॉन, प्रोटॉन की खोज अठारह सौ छियासी में गोल्डस्टीन द्वारा नाभिक में होता है, गोल्डस्टीन द्वारा की गई। और ये प्रोटॉन कहाँ पे, नाभिक में। प्रोटॉन कहाँ पे, नाभिक में। देखो यहाँ पे जो ई गोल्डस्टीन है, ये वैज्ञानिक के नाम है। किन के नाम है, वैज्ञानिक के ना, आप कंफ्यूज हो। ये थॉमसन भी वैज्ञानिक थे, ये गोल्डस्टीन भी वैज्ञानिक थे और चैडविक भी वैज्ञानिक के नाम है। तो न्यूट्रॉन की खोज उन्नीस सौ बत्तीस में हुई और यह कहाँ भी होता है, नाभिक में। देखो हाँ, एक बार फिर से बता दें कि परमाणु क्या होता है। परमाणु पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम एवं अविभाज्य कण परमाणु कहलाता है। यह स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता और यह रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है। देखिए, परमाणु की खोज डाल्टन द्वारा की गई और इसमें जो नाभिक होता है उसकी खोज इस उसकी खोज रदरफोर्ड द्वारा की गई। इसके बाद परमाणु मुख्य तीन कणों से मिलकर बना होता है। एक्चुअली में इसमें तो पैंतीस कण होते हैं, लेकिन जो मुख्य तीन कण हैं वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। एक एग्जाम्पल समझ, जैसे आपके छत्तीस कोटि देवी देवता हैं, लेकिन आप उनमें से किनको पूछते हैं? तीन को। कौन कौन? ब्रह्मा, विष्णु और महेश। इसी प्रकार परमाणु में भी पैंतीस से अधिक कणों की खोज की जा चुकी है, लेकिन उसमें से मेन कण कौन कौन से? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन की खोज थॉमसन द्वारा, प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन द्वारा, न्यूट्रॉन की खोज चैडविक द्वारा की गई। इसके बाद यहाँ आते हैं कि परमाणु में परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। जो परमाणु का नाभिक है इसमें कौन कौन होते हैं? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। परमाणु में पैंतीस से अधिक कणों की खोज की जा चुकी है। और परमाणु के नाभिक की कोटि, कोटि का मतलब होता है साइज। जो परमाणु का नाभिक है वो ten to the power minus thirteen centimetre, मतलब कितना छोटा होगा आप समझ सकते हैं कि एक बटे कितना लिखा है, एक, मैं बता दूं क्या लिखा है, यहाँ लिखा है एक बटे एक एक जीरो दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह जीरो ऐसे। अब बताओ एक कितना छोटा हिस्सा होगा, मतलब आप उसे आंखों से देख भी नहीं सकते। हम परमाणु को आंखों से नहीं देख सकते। ओके, तो यहाँ पे देखिए आप समझ सकते हैं कि कितना छोटा परमाणु होता होगा। और जो परमाणु का आयतन होता है, परमाणु का आयतन ten to power minus twenty four centimetre cube. Okay, इसके बाद आ, मैंने एक डायग्राम बताया है, ये ये फर्स्ट पार्ट है वीडियो का। सेकंड पार्ट में हम पढ़ेंगे परमाणु के मुख्य कण, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन की खोज कैसे हुई, प्रोटॉन की खोज कैसे हुई और न्यूट्रॉन की खोज कैसे हुई, ये हम आने वाली वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो ये वीडियो फर्स्ट पार्ट है और आने वाली वीडियो सेकंड पार्ट होगी। ओके, तो हम इस चैप्टर को कुछ पार्टों में कवर करेंगे। जैसे हो सकता है हम इस चैप्टर को सेपरेट दस वीडियो बनाकर कवर करेंगे। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब।